हेलो फ्रेंड्स, सबका स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आपको नवरात्रि की सातवें दिन की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दोस्तों, आपको बता दें कि दो से तीन दिन का एंगेजमेंट का फंक्शन आज नेहा का पूरा हो चुका है। उनके ससुराल वालों की विदाई भी हो चुकी है। आप सब लोगों ने ये ब्लॉग तो देखा होगा, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसी बातें सामने आई हैं जो वाकई social media पर नेहा पर सवाल खड़ी कर रही हैं। ऐसी कुछ बातें हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले कि ये सारी बातें आपके सामने रखे, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को अब भी सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन के साथ, ताकि इनकी लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। तो दरअसल आपको बता दें कि नेहा ने कहीं ना कहीं अपने होने वाले पति सुमित के बारे में कुछ बातें डिस्क्लोज नहीं की। इस वजह से लोग यहाँ पे social media पर अटकलें लगा रहे हैं कि आखिर उनके पति करते क्या हैं, क्योंकि उनकी प्रोफाइल उनके बारे में बहुत कुछ कहती है कि भाई वो एक बिजनेसमैन भी है, एक ट्रैवलर भी है और एक फोटोग्राफर भी है, लेकिन असलियत में वो करते क्या है वो आपको बताएंगे इस वीडियो में। साथ ही आपको बताएंगे कि सचिन मनीषा इनकी एंगेजमेंट में क्यों नहीं आए। नेहा ने तो नहीं, लेकिन उनके एक रिलेटिव ने इस बात का खुलासा किया है जो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। साथ ही आपको बताएंगे कि इस बारे में पुख्ता सबूत मिले हैं कि उनकी लव मैरिज थी या फिर अरेंज मैरिज, ये बात भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। साथ ही आपको बताएंगे कि भाई उनके ससुराल वालों ने नेहा को कितनी सारी गिफ्ट दी, कितनी प्रीशियस गिफ्ट दी उन्हें, ये भी आपको बताएंगे। साथ ही आपको बताएंगे कि भाई दूल्हे की बहन ने ताशी को इतना बड़ा गिफ्ट दिया, आखिर वो क्या था। साथ ही आपको बताएंगे क्या वो पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हैं, महल उनका सरनेम है, और उसके साथ आपको बताएंगे कि क्या वो एक्टिंग इंडस्ट्री में भी काम करते हैं। दोस्तों ये सारी इंफॉर्मेशन आपको देंगे इस वीडियो में, मगर वीडियो को फुल वॉच करें ताकि आपको पूरी इंफॉर्मेशन मिले। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि लोगों का कहना है कि यहाँ पे जो सुमित महल है उन्होंने सिर्फ और सिर्फ नेहा से इसलिए शादी की क्योंकि नेहा के पास फेम था, उनके पास पैसा था। अब इसमें कितनी सच्चाई है वो भी पहले आपको बता देते हैं। दरअसल लोगों का ये भी कहना है कि भाई ये जो सुमित महल है वो अच्छे एवरेज क्लास फैमिली से बिलोंग करता है और इनके पास भी अच्छा खासा पैसा है, लेकिन अगर ऐसा होता तो ये बात नेहा की ननंद यानी जो सुमित महल की बहन है प्रिया, उसके व्लॉग में ये बात सामने आई है कि वो लोग जब अपने घर से यानी जबलपुर से यहाँ पर आए थे तो उस एक स्लीपर डब्बे में बैठ के आए थे, एक एसी कोच भी ये लोग अफोर्ड नहीं कर पाए। इस वजह से लोगों ने कहीं ना कहीं अंदाजा लगाया है कि अगर इतने ही पैसे वाले होते तो क्या एसी कोच में आराम से बैठ के ना आते, ऐसे धक्के खाकर क्यों आते। साथ ही आपको बता दें कि लोगों का ये भी कहना है कि भाई उन्हें पता था कि नेहा social media पर बहुत ज्यादा फेमस है और साथ ही आपको बता दें कि उनके ननंद का भी चैनल है, ये बात तो आपको पता ही होगी। सबसे पहले इनका मोटिव था कि हमको social media पर अपने चैनल्स को और अपनी लाइफ को प्रमोट करना है, इसी वजह से इन्होंने नेहा से शादी की बात की। ये आप सोच सकते हैं दो दिन पहले जो चैनल पर ज्यादा से ज्यादा ग्यारह हजार सब्सक्राइबर थे और कुछ एक लाख से दो लाख व्यूज़ थे। लगभग दो दिन में ही रातों रात आप देख सकते हैं कि उस चैनल पर पैंतालीस हज़ार सब्सक्राइबर हैं और लगभग चालीस पचास लाख व्यूज़ हैं। और जो उनका लेटेस्ट व्लॉग है एंगेजमेंट के लिए, उसमें तो एक मिलियन व्यूज़ लगभग पूरे होने वाले। तो आप सोच सकते हो कि इनके साथ कोलैबोरेट करना, यानी नेहा के साथ कोलैबोरेट करने में जब वो रातों रात स्टार बन गए तो आगे की लाइफ कितनी ज़्यादा उनकी तरक्की भरी होगी। साथ ही आपको ये भी बता दें कि लोगों ये भी अटकलें लगा रहे हैं कि भाई आप जो नेहा के पति हैं वो आखिर करते क्या है। तो दोस्तों आपको बता दें कि उनकी प्रोफ़ाइल से ये बात सामने आई है। उन्होंने तो ये बात अब तक नहीं बताई, लेकिन ऐसा लग रहा है कि वो बिटकॉइंस की ट्रेडिंग करते हैं, क्योंकि उनकी प्रोफ़ाइल में एक चीज़ टैग की गई है हमेशा ज़्यादा करके उनकी प्रोफ़ाइल में बिटकॉइंस ही टैग किया गया है। तो इसमें कहीं ना कहीं लग रहा है कि वो शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, यही उनका बिज़नेस है। चलिए आपको दूसरे सवाल का जवाब देते हैं कि आखिर सचिन मनीषा जो उनकी एंगेजमेंट लोकेशन थी वहाँ पर आकर भी इस फ़ंक्शन में यहाँ पे ये फ़ंक्शन क्यों नहीं अटेंड किया उन्होंने। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि ये जवाब हमको मिला कैसे। दरअसल नेहा ने तो इस बात पर चुप्पी साधी हुई है। बहुत सारे ऐसे फैंस हैं जो उन्हें लगातार comment कर रहे हैं, लेकिन इसका रिप्लाई अब तक नेहा ने नहीं दिया। लेकिन उनकी एक रिलेटिव का रिप्लाई आया है इसे लेकर। दरअसल उनका कहना है कि भाई नेहा के पिता ने कहा है, भले ही वो भाई मानती हैं, नेहा अपना भाई मानती है सचिन को, लेकिन उनके पापा ने कहा कि आप अगर कोई क्रिएटर को नहीं बुलाएँगे तो आप सचिन को भी ना बुलाइए। दरअसल ऐसा कहना है उनके रिलेटिव का कि उनके पापा के कहने पर ही नेहा ने सचिन को इनवाइट नहीं किया अपनी एंगेजमेंट में। दोस्तों आपको बता दें कि ये बात सिर्फ़ हम आपको एक comment कर बेसिस पर कह रहे हैं, लेकिन कोई पुख्ता सबूत हम आपको नहीं दे सकते इस चलिए आपको तीसरे सवाल का जवाब देते हैं कि आखिर नेहा और जो सुमित महल है इनकी लव मैरिज है या फिर अरेंज मैरिज है। दोस्तों ये बात भी यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने नोटिस भी की है और यहाँ पे comment भी किया है, क्योंकि यहाँ पे लोगों का कहना है कि जो सुमित महल है यानी नेहा के होने वाले पति, उनके व्लॉग्स को लगभग तीन साल से दे रहे देख रहे हैं और व्लॉग्स देखते देखते काफी बार सुमित ने यहाँ पे नेहा को comment किया है कि मुझे आप बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हो, मैं यहाँ पे ताशी को अपना पिता बनाना चाहता हूँ। और इन सारे सब्सक्राइबर ने ये कमेंट्स को यहाँ पे बहुत बार नोटिस किया है। इसलिए उन सब्सक्राइबर का कहना है कि हो ना हो तीन साल के बाद ये बॉन्डिंग जब यहाँ पे डेवलप हुई है तो इसके बाद रजामंद हुई है नेहा। और जब ये बात कहीं ना कहीं नेहा ने अपने मम्मी पापा को बताई कि भाई ऐसा ऐसा लड़का है जो मुझे लाइक करता है और मेरी बेटी के साथ मुझे एक्सेप्ट करेगा, तब जाके उनकी मम्मी पापा ने ये रिश्ते के लिए हाँ की। भले ही ये रिश्ता काफ़ी तीन साल से स्लोली एंड स्टेडिली डेवलप हो रहा था, लेकिन ये लव के साथ साथ अरेंज भी है, क्योंकि सबकी रजामंदी के साथ ही और सारी चीज़ों को कंपेयर करने के बाद ये रिश्ते के लिए हाँ की गई है। चलिए आपको चौथे सवाल का जवाब देते हैं। दरअसल बहुत लोगों के मन में ये सवाल था कि भाई जो नेहा के ससुराल वालों ने क्या गिफ्ट दिया है नेहा को, तो दोस्तों आपको बता दें कि एक बहुत ही कीमती नेकलेस उन्होंने दिया है, उसके साथ ही उन्होंने गोल्ड रिंग दी है और उसके साथ एक पायल भी दी है यहाँ पे, जो आपको पहने हुए भी दिखेगी यहाँ पे नेहा। साथ नेहा की ननंद यानी सुमित की बहन ने ताशी को भी एक बहुत प्यारा पायल और एक यहाँ पे रिबन क्लिप भी दिया है जिसपे उनका नाम लिखा हुआ था। चलिए आपको अगले सवाल का जवाब देते हैं। क्या उनके होने वाले पति, नेहा के होने वाले पति क्या एक पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हैं? क्योंकि महल उनका सरनेम है, मल्हान नहीं है। तो आपको बता दें कि बहुत लोग ऐसे अटकलें लगाए जा रहे हैं, लेकिन इस बारे में अब तक कोई पुख्ता सबूत सामने नहीं आया कि वो पंजाबी फैमिली से बिलोंग करते हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि बहुत लोगों का ये कहना है कि उनकी जो परिवार वाले यानी जो ससुराल वाले हैं बहुत ही ज़्यादा प्यार से पेश आ रहे थे, भले वो ताशी के साथ हो या फिर नेहा के साथ हो। और कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि भाई शादी से पहले ये सिर्फ ये लोग दिखावा कर रहे हैं ताकि हम लोग जितना अट्रैक्ट कर सकें उतना अच्छी बात है, क्योंकि उनके ससुराल वाले किसी भी कीमत पर नेहा को अपनी बहू बनाना चाहते हैं। दोस्तों आप सोच सकते हैं जो इंसान 10 से 12 लाख रुपए महीना कमाता है, ऐसी लड़की को कौन छोड़ेगा। इस वजह से लोग कह रहे हैं कि भाई एक कंवारा लड़का जो नेहा से कम उम्र का लड़का है वो आखिर एक बेटी की माँ को क्यों अपना रहा है। साथ ही नेहा पर भी सवाल उठ रहे हैं कि वो तो हमेशा कहती थी कि भाई आशीष मेरे दिल में बसते हैं और उनकी जगह कोई नहीं ले सकता, तो आखिर आज वो सुमित महल से शादी क्यों कर रही हैं। साथ ही आपको एक चीज बता, बता दें कि ये बात नेहा को बहुत पसंद आई कि सुमित ने कहा उनके माता-पिता को कि आपका एक बेटा गया तो एक बेटा।